नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे माइग्रेन या सिरदर्द के उपचार में कौन-कौन सी दवाइयाँ काम आती है। जब भी माइग्रेन होता है तो उसके इलाज में कौन सी टैबलेट यूज़ करें, कौन सी दवाई यूज़ करें जिससे माइग्रेन जल्दी ठीक हो जाए। दोस्तों, आपको भी ज़रूर जानना चाहिए कि जब भी माइग्रेन होता है और माइग्रेन के इलाज में हम पेन किलर मेडिसिन लेते हैं और अगर पेन किलर मेडिसिन की वजह से भी माइग्रेन ठीक नहीं होता है तब ऐसी कौन सी दवाइयाँ हैं जिसका यूज़ करने के बाद माइग्रेन ठीक हो जाता है। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। इसी वीडियो में हम इन सभी टैबलेट के बारे में बात करेंगे जो माइग्रेन या सिरदर्द के उपचार में काम आती है। स्पेशल मेडिसिन के बारे में हम बात करेंगे। मैं हूं आपका दोस्त Prajapati Vikas, pharmacist and drug consultant. चलिए बात करते हैं इन दवाइयों के बारे में। सबसे पहले मेडिसिन है जो माइग्रेन के इलाज में काम आती है, ये है मिग्रिल टैबलेट। मिग्रिल यहाँ पर इस टैबलेट का ब्रांड नेम है जो कि माइग्रेन को कम करती है, माइग्रेन के इलाज में काम आती है। इसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें तो अर्गोटामाइन, कैफीन और साइक्लिजिन है। अर्गोटामाइन अर्गोट एल्केलॉइड है और कैफीन इसके कॉम्बिनेशन में दिया गया है ताकि अर्गोटामाइन के एब्जॉर्प्शन को ये बढ़ाएगा और जल्दी से जल्दी वो शरीर में जाएगी और माइग्रेन को ठीक करेगी। इसके साथ में साइक्लिजिन दिया गया है। तो ये साइक्लिजिन क्या काम आता है? देखिए, जब भी सिर दर्द या माइग्रेन होता है तो जब ज़्यादा सिर दर्द होगा तो उल्टी होने लगेगी, चक्कर आने लगेंगे। तो साइक्लिजिन इसके कॉम्बिनेशन में दिया गया है जो वॉमिटिंग को रोकेगा, उल्टी को रोकेगा। इसके बाद दूसरी टैबलेट है माइग्रेन। देखिए दोस्तों, माइग्रेन यहाँ पर इस टैबलेट का ब्रांड नेम है और अगर हम कंपेयर करें मिग्रिल टैबलेट से तो मिग्रिल से ज़्यादा असरदार रहेगी माइग्रेन टैबलेट। इसके अंदर आप इंग्रेडिएंट देखिए, अर्गोटामाइन टार्ट्रेट है, कैफीन, पैरासीटामोल और प्रोक्लोरपेराजिन मेलेट है। तो ये ज़्यादा असरदार है क्योंकि इसके अंदर अर्गोटामाइन और कैफीन कॉम्बिनेशन में दिया गया है जो कि जल्दी से जल्दी एब्जॉर्ब होगा शरीर में और माइग्रेन को ठीक करेगा। साथ में पैरासीटामोल भी दिया गया है जो कि एनाल्जेसिक है, एनएसआईडी दवाई है, यानी ये पेन को तो कम करेगा ही, साथ में अगर बुखार भी आ रहा है तो उसको भी ये कम करेगा। इसके अंदर प्रोक्लोरपेराजिन है जो कि चक्कर अगर आ रहे हैं तो चक्कर आने को रोकेगा और अगर उल्टी हो रही है तो उल्टी नहीं होगी, उसको बंद करेगा। तो माइग्रेन के इलाज में ये जो अर्गोटामाइन टार्ट्रेट, कैफीन, पैरासीटामोल और प्रोक्लोरपेराजिन कॉम्बिनेशन वाली जो मेडिसिन है, मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम से भी आती है। जैसे यहाँ पर ये जो ब्रांड नेम है माइग्रेन के नाम से आती है, अलग अलग ब्रांड नेम से मिल सकती है। दूसरी टैबलेट है इसके अंदर sumatriptan succinate rapid release tablet. इसके ब्रांड नेम की बात करें तो सुमिनेट यहाँ पर इसका ब्रांड नेम है, अलग अलग ब्रांड नेम से आ सकती है। सोमाट्रिप्टेन सक्सीनेट ये दोस्तों फर्स्ट लाइन ड्रग है। जब भी दूसरी दवाइयाँ काम नहीं आती या दूसरी दवाइयाँ यूज़ करने के बाद भी अगर माइग्रेन ठीक नहीं होता है तो सुमाट्रिप्टेन सक्सीनेट जो रैपिड रिलीज टैबलेट है ये फर्स्ट लाइन ड्रग यूज़ की जाती है माइग्रेन के इलाज में। ये अलग अलग डोज में आती है, hundred M G, twenty five M G और फिफ्टी एम जी, सौ एम जी, पच्चीस एम जी और पचास एम जी में आती है। अब इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन को देखिए।
कौन कौन लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं? एक तो जो हार्ट डिजीज़ वाले होते हैं, जो हार्ट के पेशेंट होते हैं, स्पेशली इस्चेमिक कार्डियक डिजीज़ वाले, और जिनकी बीपी बढ़ी हुई रहती है, ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है उनको, और एपिलेप्सी के पेशेंट और प्रेगनेंसी के दौरान इसका उपयोग नहीं किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं रिजेक्ट टेन टेबलेट के बारे में। रिजेक्ट यहाँ पर इस टेबलेट का ब्रांड नेम है और रिजाट्रिप्टेन यहाँ पर जो ये टेबलेट के अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट है, अलग अलग ब्रांड नेम से ये मिल सकता है। एक्टिव इंग्रेडिएंट इसका रिजाट्रिप्टेन है। और देखिए दोस्तों, ये जो टेबलेट है टेन एम जी और फाइव एम जी दोनों कॉम्बिनेशन में अवेलेबल होती है। इसके कंजेनर भी अवेलेबल होते हैं मार्केट में, अलग अलग ब्रांड नेम से मिलता है। तो ये भी माइग्रेन के इलाज में काम आती है। लास्ट में हम बात करते हैं दोस्तों, जो ज़्यादातर यूज़ होती है प्रोफाइलेक्टिक मेडिसिन के रूप में, फ्लूनरिन टेबलेट। फ्लूनरिन यहाँ पर इस टेबलेट का ब्रांड नेम है और एक्टिव इंग्रेडिएंट इसके अंदर फ्लूनेरिजिन है, जो कि फाइव एम जी और टेन एम जी दोनों डोज में अवेलेबल होती है। ये दोस्तों प्रोफाइलेक्टिक मेडिसिन है, स्पेशल मेडिसिन के अंदर ये नहीं आती है। एज अ प्रोफाइलेक्टिक जब भी माइग्रेन की थेरेपी स्टार्ट करते तो उसमें ये शामिल की जाती है, और जब सिर दर्द ज़्यादा होता है उस दौरान ये प्रोफाइलेक्टिक की तरह फ्लूनारिजिन टैबलेट दी जाती है माइग्रेन को ठीक करने के लिए। आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले फार्मासिस्ट और डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। तो आप सभी दोस्तों को पता चल गया होगा माइग्रेन या सिर दर्द के इलाज में कौन-कौन से मेडिसिन टैबलेट यूज़ की जाती है। इसके बाद इसका जो पूरा डिटेल वीडियो है थेरेपी के रूप में वो जल्दी ही आ जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जल्दी से नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। धन्यवाद।